बात कहकर गए हैं। बात सॉफ्ट हिंदुत्व को लेकर जब उनसे सवाल पूछा गया तो उन्होंने कहा कि बीजेपी के लिए जो हिंदुत्व है वो उसके प्रचार का जरिया है, ये देश सनातन का है, सनातन आचार और विचार का नजरिया है।
देखिए, सनातन अनंत है। सनातन पहले भी था, आज भी है, आने वाले कल में भी रहेगा। सवाल इस बात का है कि जो अलायंस के साथ कांग्रेस पार्टी है, उस अलायंस के पार्टनर अगर सनातन को मलेरिया कहें, डेंगू कहें, उससे तुलना करें और कांग्रेस के नेता मौन साधे रहें तो क्या माना जाए? इसका जवाब न कमलनाथ जी के पास है, न राहुल जी के पास है। कमलनाथ जी व्यक्तिगत रूप से सनातनी हो सकते हैं, हमें इसमें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कांग्रेस सनातन की पक्षधर नहीं थी। कांग्रेस सीजनल हिंदू है, आप सब इस बात को भली भांति जानते हैं। कांग्रेस हमेशा तुष्टिकरण की राजनीति करती रही है, चाहे वो राम मंदिर का विषय आया हो तो यही कांग्रेस पार्टी है जो राम के अस्तित्व के मामले में एफिडेविट कोर्ट में दे रही थी। यही वो कांग्रेस पार्टी है जिसने राम सेतु के मामले में नकार दिया था कि ये राम सेतु नहीं है। लेकिन जब उन्हें लगता है कि अब चुनाव के लिए हिंदुत्व की जरूरत है तो राहुल गांधी जनेऊ पहनने से नहीं चूकते हैं। तो ये जो सीजनल हिंदुत्व है यह देश के लिए भी खतरनाक है और व्यक्ति के लिए भी खतरनाक है, और देश की जनता है ये सब जानती है और सब जानने के बाद जब मौका आता है तो रिजल्ट देती है।
विपक्ष का यह भी आरोप है कि आपने सिर्फ चुनाव में माहौल बनाने के लिए वन नेशन वन इलेक्शन का मुद्दा उछाला।
देखिए, हमने वन नेशन वन इलेक्शन की बात अधिकृत रूप से तो कही नहीं, लेकिन वन नेशन और वन इलेक्शन देश के लिए एक आदर्श स्थिति है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने अनेक अवसरों पर देश को आह्वान किया है कि इस पर देश के लोगों ने विचार करना चाहिए, विमर्श करना चाहिए और हम लोग इस पर कैसे आगे बढ़ें, इस दिशा में हम लोगों को चलना चाहिए। और मैं समझता हूं कि वन नेशन वन इलेक्शन हो, वन नेशन वन टैक्स हो, और राम मंदिर का सवाल हो, धारा 370 को समाप्त करने का सवाल हो, ये सारे सवाल भारतीय जनता पार्टी के लिए वोट और चुनाव का विषय नहीं है। ये देश से जुड़े हैं, आस्था से जुड़े हैं और हम सब लोगों ने इस समय पर करके भी दिखाया है।
अगर कोई दूसरा राजनीतिक दल होता और धारा 370 का मामला बोर्ड से जोड़कर देखता तो हम 2019 से पहले धारा 370 को खत्म करके चुनाव में जाते। अगर राम मंदिर के विषय को आप बोर्ड से जोड़कर भारतीय जनता पार्टी देखती तो हम 2019 के बाद राम मंदिर बने इस बात का प्रयास नहीं करते। हम 2019 से पहले राम मंदिर के विषय को निराकरण करवाने में मदद करते, सहयोग करते और उसके बाद चुनाव में जाते। लेकिन चुनाव होने के बाद धारा 370 को हमने समाप्त किया, राम मंदिर बनने के मार्ग को प्रशस्त किया। ये सारे विषय देश और आस्था के हैं, इनको चुनाव से जोड़कर देखना यही संकीर्ण मानसिकता है और इसी की सजा कांग्रेस को देश भर में मिल रही है।
बतौर कृषि मंत्री बहुत सी चुनौतियां हैं madhya pradesh में भी और देश में भी, खासतौर पर तब जबकि कृषि कानून के फायदे आप लोगों ने कहा कि हम किसानों को समझा नहीं पाए और यह कानून वापस लेना पड़ा। सवाल यह भी कि क्या कृषि कानून फिर से लाए जा सकते हैं?
भारतीय जनता पार्टी और भारतीय जनता पार्टी की सरकार कृषि और किसान दोनों की समृद्धता के लिए पूरी तरह प्रतिबद्ध है। हमने अनेक योजनाओं के माध्यम से कृषि को भी आगे बढ़ाया है और किसान को भी समृद्धता के पथ पर बढ़ाने का प्रयत्न किया है। हमारी कोशिश थी कि कानून के माध्यम से भी एक बुनियादी सुधार लाया जाए, हम उसमें सफल नहीं हुए, लेकिन कृषि आगे बढ़े और कृषि का योगदान देश के जीडीपी में मजबूती से रहे और हम देश की खाद्य सुरक्षा को भी सुनिश्चित कर पाएं। और आज पूरी दुनिया को नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में जो अपेक्षा खाद्य सुरक्षा की दृष्टि से है वो हमारी कृषि पूरी करने में समर्थ हो, इसके लिए प्रयास जारी रहेगा।
जी। और अंत में जाते जाते 2018 में आपने नारा दिया था अब की बार 200 पार, तो इस बार क्या टारगेट लेकर चल रहे हैं आप? मतलब।